दोस्तों, एनिमल के बाद अब जिन दो फिल्मों का सबसे ज़्यादा जिक्र हो रहा है वो तो आपको मालूम है, एक डंकी और एक सलार। prabhas के फ़ैन का कहना है कि डंकी सलार के मुकाबले में कुछ भी नहीं है, सलार ब्लॉकबस्टर होगी और डंकी को पीछे छोड़ देगी। उसी तरह से shahrukh khan के फ़ैन भी पीछे नहीं हैं, उनका कहना है कि डंकी यानी कि shahrukh khan की डंकी जो है वो इतिहास रचेगी और सलार से आगे निकलेगी और इस साल की हैट्रिक तो होने वाली है, जैसे कि आपको मालूम है shahrukh khan की। तो ये एक लड़ाई चल रही है जो काफ़ी टाइम से है, लेकिन अब ये लड़ाई थोड़ी तेज़ हो गई है क्योंकि फिल्म की रिलीज़ के लिए बहुत ज़्यादा दिन अब नहीं बचे हैं। तो दोनों फिल्में क्या करती हुई नज़र आ रही हैं इस पर बात कर लेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियो आपको और रेगुलर मिलते रहें। जैसा कि आपको मालूम ही है, इस साल में मास मसाला एंटरटेनमेंट मूवी हमें देखने को मिली है जिसमें एक्शन और वायलेंस की भरमार है और अब shahrukh khan की डंकी एक फ्रेश कंटेंट लेके आ रही है। जैसा कि इसका जब ट्रेलर आया था उसको देखने से ही महसूस होता है कि जैसे गर्मी में एक ठंडी हवा का झोंका, एक फ्रेश कंटेंट है और काफ़ी टाइम के बाद इस इस साल एक ऐसा कंटेंट आ रहा है जिसे फुल्ली फैमिली एंटरटेनमेंट मूवी कहा जा सकता है। फिल्म के ट्रेलर में shahrukh khan बोलते हुए दिखाई देते हैं कि इस कहानी की शुरुआत मैंने की थी और इस कहानी का अंत भी मैं ही करूंगा। तो शायद उनका इशारा पठान की तरफ था। जनवरी में 2023 में पठान रिलीज़ हुई थी और ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर की कैटेगरी में शामिल भी हो गई है वो फिल्म और shahrukh khan का कमबैक भी था। तो इसी तरह से उनका ये इशारा है कि डंकी भी जाते जाते उनकी हैट्रिक कराएगी, जैसे कि मैंने अपने पहले वीडियो में बोला था, और ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर की कैटेगरी में ये इस साल की आखिरी फिल्म होने वाली है। सिर्फ कॉमेडी की भी बात की जाए या सिर्फ एक्शन की बात की जाए तो वो उतना एंगेजिंग नहीं हो पाती हैं फिल्में, लेकिन जब एक्शन के साथ या कॉमेडी के साथ में इमोशन का तड़का लगा दिया जाए तो फिल्म अपने आप में ऑडियंस को कनेक्ट करने में थोड़ा ईजी रहता है। जैसा कि आपने इस साल एनिमल में देखा, इमोशन के साथ एक्शन, क्या रिकॉर्ड्स बनाए उस फिल्म ने। अब एक्शन के साथ तो आप इमोशन देख चुके हैं, अब डंकी में आप कॉमेडी के साथ में इमोशन देखने के लिए तैयार हो जाइए। और ये जैसा ट्रेलर से महसूस हो रहा है कि ये फिल्म आपको ज़बरदस्त हंसाएगी और रुलाएगी भी। डंकी फिल्म के ट्रेलर में सबसे ज़्यादा जिसने मेरा ध्यान खींचा है वो है विक्की कौशल। विक्की कौशल की एक्टिंग से तो आप भली भांति भली भांति वाकिफ़ हैं। सैम बहादुर चली रही है और लोगों को पसंद भी आ रही है। और इससे पहले raju hirani की फिल्म संजू में भी उनकी एक्टिंग आप देख चुके हैं। जितना अटेंशन, जितना लोगों का ध्यान खींचने में रणबीर कपूर कामयाब हुए थे, उतना ही ध्यान विक्की कौशल ने भी लोगों का खींचा था और इसी फिल्म से वो लाइमलाइट में भी आए थे। और I am sure कि डंकी से भी वो आपको हंसाएंगे और उसके बाद रुलाकर जाएंगे। फिल्म शुरू होती है 2020 से, जहां 25 साल पहले हमें shahrukh khan लेकर जाएंगे लालटू में, और उनकी मुलाकात होती है चार उल्लू के पट्टे दोस्तों के साथ, जो उन्हीं की तरह लंदन जाना चाहते हैं। और लंदन जाने और लंदन से वापस आने की जो जद्दोजहद है उसका नाम है डंकी।
दोस्तों, raju hirani के स्टोरी टेलिंग की जो स्टाइल है उससे तो आप भली भांति वाकिफ़ होंगे। इससे पहले भी हमने उनकी फिल्में देखी हैं। स्टोरी को प्रेजेंट करने का जो उनका तरीका है, अपनी फिल्म की स्टोरी को हर समय वो समझाते हुए चलते हैं एक वॉइस ओवर के ज़रिए से। इससे पहले आपने थ्री इडियट में देखा, आर माधवन का वॉइस ओवर था, और पीके में आमिर खान का, और संजू में रणबीर कपूर का, और इसमें shahrukh khan का वॉइस ओवर है। जब हम फिल्म देख रहे होते हैं तो फिल्म अपने प्रेजेंट मोड से जब फ्लैशबैक में जाती है तो काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, लेकिन यहाँ पर वॉइस ओवर के ज़रिए से raju hirani अपनी फिल्म में ऑडियंस को सब कुछ समझाते रहते हैं टाइम टू टाइम, जो बिल्कुल भी हमें बोर नहीं करता है। ये जो तरीका है raju hirani का फिल्म मेकिंग का, ये उनको बाकी के फिल्म मेकर्स की फिल्म मेकिंग से डिफरेंट बनाता है। इसमें shahrukh khan आपको बहुत टाइम के बाद एक डिफरेंट रोल में नज़र आ रहे हैं। shahrukh khan की बात की जाए तो वो हर फ्रेम में फिट हो जाते हैं, चाहे उनसे कॉमेडी करवा लीजिए, चाहे उनसे एक्शन करा लीजिए, या फिर उनसे रोमांस करवा लीजिए, जिसके तो वो बादशाह हैं ही। बात करें अगर दोनों फिल्मों के परफॉर्मेंस की या कलेक्शन की, तो ये फिल्म कैसा करेंगी, तो सबसे पहले हम सलार का नाम लेंगे। सलार जिस दिन रिलीज़ होगी बम्पर ओपनिंग लेगी वो। इससे पहले भी हमने देखा है कि जो भी एक्शन फिल्म 2023 में रिलीज़ हुई हैं या उससे पहले भी आई हैं, तो पहला दिन उनका बम्पर ओपनिंग का होता है, ज़बरदस्त कमाई करेंगी पहले दिन, और सलार अपने एक हफ्ते में अपनी जो कॉस्ट है, बजट है, वो निकाल लेगी, और दूसरे से तीसरे हफ्ते ये जम जमकर कमाई करने वाली फिल्म है। लगभग 3 से 4 हफ्ते इस फिल्म को मिलेंगे। अब डंकी की बात करें तो डंकी का जो कंटेंट है और Rajkumar Hirani की जो फिल्में हैं वो दो, 3 से 4 हफ्तों के लिए नहीं आती हैं, वो आती हैं 3 से 4 महीनों के लिए। तो डंकी की बात करें तो डंकी बम्पर ओपनिंग लेने वाली है पहले दिन, और धीरे-धीरे चलते हुए ये एक नया रिकॉर्ड बनाएगी, मुझे ऐसा लगता है कि। बाकी आप कमेंट में बताइए कि आपकी क्या राय है, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और इसी तरह के वीडियो में नेक्स्ट टाइम मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।